नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJAGHARSANSAR में। फ्रेंड्स, कई सारी महिलाओं को पीरियड के बाद Bacchedani का मुंह कब तक खुला रहता है इसकी कोई भी जानकारी नहीं होती है। इस वजह से वो जल्द से जल्द गर्भधारण भी नहीं कर पाती हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि गलत समय में रिलेशनशिप रखने की वजह से आपको प्रेगनेंसी नहीं रुकती है। शादी के बाद महिलाओं को इस बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं होती है। कई बार ऐसी भी कुछ महिलाएं होती हैं जो अनवांटेड प्रेगनेंसी से बचना चाहती हैं और उसी दिन संपर्क में रहती हैं, रिलेशनशिप में रहती हैं जब वो गर्भधारण कर पाती हैं और करने के बाद उनको अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाती है और जिसको वो फिर मिसकैरेज करवा लेती हैं। तो अगर आपको पता होगा कि पीरियड के बाद वो कौन सा दिन होता है जिस दिन महिला गर्भधारण कर लेती है, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं तीसों में से तीसों दिन नहीं होते हैं सुटेबल जो आपको गर्भधारण करा सकते हैं। केवल दो दिन ही ऐसे महत्वपूर्ण होते हैं जो हर महिला को प्रेगनेंसी कंसीव कराते हैं। इसीलिए अगर आप जान जाओगे कि ये दो दिन कौन सा होता है जब आपको hundred percent make sure confirm pregnancy रुक जाएगी, या फिर आप ये जान जाओगे कि इसी दिन हमें रिलेशन बनाने से प्रेगनेंसी रुकेगी, तो आप अनचाहे गर्भधारण से भी बच सकते हैं। और जिन महिलाओं को तुरंत गर्भधारण करना है, बहुत सालों से या बहुत महीनों से प्रयास करनी है, नहीं रुक रहा है आपको गर्भ, तो ये वीडियो आपकी बहुत मदद कर सकता है। फ्रेंड्स, आप एग्जैक्टली समझ पाएंगे कि अब आपको कब रिलेशनशिप में ट्राई करना है ताकि आपको जल्द से जल्द कंसीव हो जाए। और ये सभी महिलाओं को जानना बेहद इंपॉर्टेंट होता है। कई बार आप बहुत सारे ट्रीटमेंट करा लेते हैं, खर्च करा लेते हैं, क्योंकि जब आप डॉक्टर से मिलते हैं तो वो एग्जैक्टली आपका Ovulation का आसपास का डेट निकाल के बताते हैं और उसी समय कहते हैं कि आप रिलेशनशिप में रहिए। लेकिन फ्रेंड्स, इसके पीछे बहुत सारा खर्चा हो जाता है। जब आपको ऐसा करने के बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है तो आपको आईयूआई के लिए सजेस्ट किया जाता है, जो कि एक बार में सफलतापूर्वक नहीं हो पाता है। बहुत बार फ्रेंड्स आईयूआई भी फेल हो जाते हैं, दो बार तीन बार इस तरीके से आईयूआई भी कराना पड़ता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होता है, बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है और इसी के साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। इसीलिए आप अपने उन दिनों को समझने की कोशिश करिए जब आपके Bacchedani का मुंह फुल्ली ओपन होता है और जब आपको कंसीव भी हो जाएगा जल्द से जल्द। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि आपकी पीरियड साइकिल का लेंथ डिसाइड करता है कि आपको गर्भधारण के लिए किस दिन रिलेशनशिप में रहना है। क्योंकि फ्रेंड्स, हर महिला की पीरियड साइकिल अलग-अलग होती है, तो यदि मैं आपको बताऊं कि जो भी महिलाएं हैं उनको 21 से 35 दिनों के अंदर हर महिला को संभवतः पीरियड आ ही जाता है। तो आपको जिस दिन भी पीरियड आपका आया है वो वाला डेट डायरी में मेंशन कर लीजिए, नोट कर लीजिए और उसके बाद नेक्स्ट पीरियड डेट का इंतज़ार करने लगी है। जब आपकी नेक्स्ट पीरियड आएगी अगले महीने की, तो वो वाला डेट भी आप अपनी डायरी में नोट कर लेंगे।
इन दोनों डेट के बीच में कितना अंतर है, 30 दिन का है, 28 दिन का है, ये आपको समझ में आ जाएगा बहुत ईजिली। अब जब आप अपने पीरियड साइकिल का लेंथ निकाल लेती हैं, समझ जाती हैं कि हमारी 30 दिन की मान लीजिए पीरियड साइकिल है, 30 दिन में हमारा दूसरा पीरियड आ गया है, तो एक डेट मान लीजिए एक तारीख को आपका पीरियड स्टार्ट हुआ था और दूसरा पीरियड भी आपका एक तारीख को ही आया है, तो केवल इसमें से 14 दिन आपको घटाने हैं। कभी भी 14 दिन आपको फर्स्ट डेट से, जिस बार पहली बार आपकी पीरियड आई है, मान लीजिए इस डेट को आपने निकाला, तो वहाँ से आपको 14 दिन नहीं घटाने हैं। जो आगे की आपकी पीरियड आई है उस डेट से 14 दिन आपको घटाने हैं, तो आपका 16वां दिन एग्जैक्टली Ovulation होने वाला है। अब यहाँ पे बहुत सारी महिलाएं कंफ्यूज हो जाती हैं कि हमें तो पीरियड डेट के 10वें दिन से ट्राई करने के लिए कहा जाता है हर वीडियोस में। सो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जब आपका Ovulation का डेट आप इस तरीके से निकालती हैं तो 16वें दिन के 2 दिन पहले या 16वें दिन के 2 दिन बाद आपको गर्भधारण होने के बहुत अधिक चांसेस होते हैं, क्योंकि एग्जैक्टली आपका एग किस घंटों में, किस मिनटों में निकल रहा है ये कभी भी प्रिडिक्ट नहीं हो पाता है। केवल एक ही इसका डायग्नोस करने का तरीका होता है जो कि फॉलिकुलर स्टडी के थ्रू ही होता है, जो कि आपको डॉक्टर करके बताते हैं। सो फ्रेंड्स, Ovulation को इस तरीके से आप कैलकुलेट करना स्टार्ट करिए। हर महिला के पीरियड साइकिल का लेंथ अलग-अलग होता है, इसीलिए आप अपनी पीरियड डेट एक महीने की और दूसरे महीने की, इन दोनों को डायरी में नोट करके रखिए और जो अगली पीरियड डेट है उसमें से 14 दिन को हटा लीजिए। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, बहुत बार ऐसा भी होता है, बहुत सारी महिलाओं को क्या होता है फ्रेंड्स कि पीरियड रेगुलर ही नहीं होता है। अब, अब जब आपका पीरियड रेगुलर नहीं होता है तो हमेशा एक चीज़ को ध्यान रखना है कि जब आपकी पीरियड स्टार्ट हुई है उसी के 10वें या 11वें दिन से कंटिन्यूअसली आपको रिलेशनशिप में रहना है या फिर एक दिन छोड़ करके ट्राई करना है, क्योंकि आपको पता नहीं है कि आपके पीरियड साइकिल का लेंथ कितना है, शॉर्ट है या फिर लॉन्ग है। अगर आपके पीरियड साइकिल का लेंथ शॉर्ट हो जाता है बाय the way तो आपके Ovulation भी जल्दी हो जाएंगे। Ovulation जल्दी होंगे तो एक जल्दी से स्पर्म से कांटेक्ट में आएगा और फर्टिलाइजेशन होके आपको Pregnancy रुक जाएगी। और अगर पीरियड साइकिल का लेंथ लेंदी है, लॉन्ग टाइम पे आ रहा है, तो आप अगर रेगुलर बेस पे या वन डे स्किप करके रिलेशनशिप में रहती हैं जब तक कि आपके पीरियड नहीं आ जाती हैं, तब मैक्स टू मैक्स चांसेस होते हैं कि स्पर्म्स आपके शरीर के अंदर सर्वाइव करेंगे। क्योंकि फ्रेंड्स, जो स्पर्म्स की स्ट्रेंथ होती है, कैपेबिलिटी होती है सर्वाइविंग, वो 4 टू 5 डेज़ की मैक्स टू मैक्स होती है। इसी में आपका एग अगर मिल जाता है स्पर्म के साथ तो फर्टिलाइजेशन का प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है। और एक और चीज़ मैं बता दूं कि ये 2 दिन मैंने इस वजह से बताए हैं क्योंकि बहुत सारी महिलाओं में 12 से 36 घंटे तक एग की ड्यूरेशन की कैपेबिलिटी होती है सर्वाइविंग लाइफ की, तो इसीलिए आपका वो 2 दिन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। अपने Ovulation को ट्रैक करना स्टार्ट करिए। बहुत सारी महिलाओं को सिम्टम्स फील नहीं होता है फ्रेंड्स। अगेन मैं आपको बता दूं कि फॉल्स सिम्टम्स या फिर सिम्टम्स को मैच नहीं कर पाती हैं या फिर इसमें बहुत सारे डाउट रहते हैं, कंफ्यूजन रहते हैं। तो हमेशा आपको ज़रूरी नहीं है कि लक्षण ही दर्शा पाएगा कि Ovulation अब स्टार्ट होने वाली है। अगर आप कैलकुलेशन समझ जाएंगे, क्योंकि यही वो मेथड होता है जब डॉक्टर भी कैलकुलेशन करके आपको बताते हैं, या फिर दूसरा जो मैंने बताया आपको फॉलिकुलर स्टडी करानी पड़ती है। ये दो तरीके ही होते हैं, दो मेथड ही होते हैं जो डॉक्टर भी आपको बताते हैं इसी अनुभव के हिसाब से। सो फ्रेंड्स, अगर आप खुद से अपना Ovulation कैलकुलेट करना सीख जाएंगे तो आपका पैसा भी वेस्ट नहीं होगा, समय भी बर्बाद नहीं होगा और हर महीने महिलाएं अपने वो बेस्ट दिन को कैलकुलेट कर पाएंगी और रिलेशनशिप में रह पाएंगी। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप जल्द से जल्द कंसीव करना चाहते हैं, प्रेग्नेंट होना चाहते हैं, तो आफ्टर रिलेशनशिप आपको leg up the wall position को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ये एक बेस्ट तरीका होता है जो ज़्यादा से ज़्यादा भारी मात्रा में स्पर्म्स को अंदर ले जाने का काम करता है। लेकिन leg up the wall position जो होती है ये पूरे आपको बहुत देर तक या नाइट तक अपना के नहीं रखना है, कुछ मिनटों के लिए, करीब पंद्रह मिनट के लिए ही करना है। उसके बाद आपको वॉशरूम थ्रू आउट यूज़ कर लेना है। इतने देर में जितने भी स्पर्म्स होते हैं वो मूव करके अंदर तक चले जाते हैं। इसलिए लेग अप द वॉल पे काफ़ी सारे वीडियोस मैंने बनाई है, उसको भी आप देखना स्टार्ट कर दीजिए तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। बहुत सारी फीमेल्स को इससे हेल्प मिल जाती है नेचुरल तरीके से कंसीव करने में। इसलिए leg up the wall position को ट्राई करना बिल्कुल भी ना भूलें। यदि आपकी पीरियड अनियमित है तो उसको रेगुलर करने के लिए होम रेमेडीज़ को अपनाना बिल्कुल भी ना भूलें। जैसे कि मैंने बहुत सारे होम रेमेडीज़ बताए हुए हैं अपने चैनल पे। अदरक वाली चाय पीनी चाहिए, इसी के अलावा आपको शतावरी चूर्ण लेना चाहिए। तो ऐसे कई सारे होम रेमेडीज़ भी होते हैं जो आपके पीरियड को, लेंदी पीरियड को रेगुलर कर सकते हैं, जिसमें कि प्रेग्नेंट बनने की क्षमता बढ़ जाती है। अगर इनरेगुलर पीरियड होती है तो ऐसी महिलाएं साल भर में छः बार ही माँ बनने के लिए तैयार होती हैं जिनका एग रिलीज़ होता है। लेकिन इसी के कंपेरेटिवली अगर देखा जाए रेगुलर पीरियड महिलाओं को तो उनके पास ग्यारह बार मौका होता है पूरे साल भर में Pregnancy conceive करने का। तो आप समझ सकते हैं कि Pregnancy conceive करने के लिए पीरियड रेगुलर होना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, इसी होप के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care friends, bye bye.